क्यों अब पिताजी की फसल प्यासी नहीं सोती? क्यों अब पसीने की कमाई आधी नहीं होती? कैसे अब भाईया के मुबाईल से मंडियां जोड़ जाती है? कैसे अब भाईया की परिशानियां टल जाती है? अब फसल का डेड़ गुना दाम मिल रहा है जो पहले कभी नहीं मिला वो मिल रहा है कम दाम मिलने पर जो हमारे परिवारिक जो खर्चे उसमें कटोतिया होती थी ना हम कोई यंत्र ले पाते थे आज जब अच्छी फसल हमारे अच्छे दाम बिक रहे हैं 25-30% का हमाई जाफ़ा हुआ है तो हम बच्चों की पढ़ाई भी कर रहे हैं तो आने वाला समय जो ना बच्चों का अच्छा होगा कैसे बात साफ है एक-एक किसान की शक्ती तरक्की में बदल रही है तभी तो जो दशकों तक नहीं हुआ था वो सिर्फ बार्टालिस महीनों में हुआ है